अमेरिकी सीडीसी ने शुक्रवार को बर्ड फ्लू पर चिंता जताते हुए चेतावनी जारी की है। न्यूयॉर्क पोस्ट की एक रिपोर्ट के अनुसार विशेषज्ञों ने चेतावनी दी है कि बर्ड फ्लू महामारी कोविड से 100 गुना खतरनाक हो सकती है। डेली मेल की रिपोर्ट के अनुसार मिशिगन में एक पोल्ट्री सर्विस और टेक्सास में डेयरी कर्मचारी में एवेन्यू फ्लू के संक्रमण की खबर आई है। डेयरी गायों के बर्ड फ्लू से संक्रमित होने की रिपोर्ट भी सामने आई है और इस तरह का ये पहला मामला है। किसी इंसान में H5N1 avenue का मामला मिलने से चिंता बढ़ गई है। न्यूयॉर्क पोस्ट के रिपोर्ट के अनुसार बर्ड फ्लू के लक्षण खांसी, शरीर में दर्द और बुखार सहित अन्य फ्लू के समान हैं। कुछ लोगों में ध्यान देने योग्य लक्षण विकसित नहीं हो सकते, लेकिन अन्य लोगों को गंभीर जीवन घातक निमोनिया विकसित हो सकता है। रोग नियंत्रण और रोकथाम केंद्र के बताया कि टॉक्सिस से संक्रमित डेयरी कर्मचारी ने अपने एकमात्र लक्षण के रूप में आंखों में सूजन की सूचना दी थी। सीडीसी ने कहा, रोगी को अलग रहने के लिए कहा गया था और फ्लू के लिए एक एंटीवायरल दवा के साथ उसका इलाज किया जा रहा है। सीडीसी निदेशक मैडी कोहने ने वॉशिंगटन पोस्ट में बताया, एजेंसी ने पूरी अमेरिकी सरकार इस स्थिति को बहुत गंभीरता से ले रही है। रोजमर्रा की ताज़ा खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए। मैं हूं अल्फिया और आप देख रहे हैं Tatkal News Live.